अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं ArzooKazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और जैसे कि आप देख रहे हैं मैं घर पहुंच चुकी हूं और आप सब जानते हैं कि मैं लाहौर गई थी और लाहौर के बाद जाहिर है कि लाहौर के साथ ही वाघा बॉर्डर है। वाघा बॉर्डर भी मेरा फर्स्ट टाइम जाना हुआ और आ, आ, क्या कहूँ, अच्छा भी लगा मुझे बहुत कि इतने नज़दीक मुझे भारत की ज़मीन नज़र आई और लोग दिखाई दिए, बहुत सारे लोग थे और अब मैंने कई जगह जो है वो पिक्चर्स और वीडियोस भी शेयर की हैं कि बहुत सारे, बहुत ज़्यादा क्राउड था भारत की साइड पे। Pakistan की साइड पे इतना ज़्यादा क्राउड नहीं था, उसकी क्या वजह हो सकती है? आ, या तो ये कि लोग आजकल जो है वो Pakistan की जो एजेंसीज हैं उनसे कुछ नाराज़ हैं। ImranKhan के बाद से आपको मालूम ही है नाइन्थ मई का वाकया हुआ और उसके बाद किस तरीके से यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस आए हैं, लोगों की सोच सोच जो है वो भी बदल गई है। लेकिन खैर बहरहाल मैं आपको बता रही थी वाघा बॉर्डर का। वाघा बॉर्डर बिल्कुल जी मैं पहुंची और मुझे बहुत अच्छा लगा और आ, लोग काफ़ी नज़दीक दिखाई दिए। शोर बहुत था हमारी तरफ, आ, आ, उन्होंने बहुत ज़्यादा लाउड म्यूज़िक रखा हुआ था जिसकी वजह से मैं आ, जो आ, हिंदुस्तान की तरफ से जो म्यूज़िक चल रहा था और जो गाने वहाँ पे चल रहे थे वो मैं नहीं सुन पा रही थी और यहाँ पे ज़ोर ज़ोर से जो सॉन्ग्स चल रहे थे उनमें ज़्यादातर मुझे ऐसे लगे कि जो जिसमें कि नफ़रती बताई जा रही थी, हम मट्टी चटा देंगे, हम गिरा देंगे, हम मार देंगे, हम ये कर देंगे, कुछ इस किस्म के गाने चल रहे थे। और साथ ही साथ कई लोग जो थे जो कि उनमें से ही थे जो परेड कर रहे थे हमारे फौजी और उनके साथ के जो लोग थे वो पब्लिक से कह रहे थे कि जी नारे लगाइए, तालियां बजाइए, फ्लैग हिलाइए, ये करिए, वो करिए। तो बहरहाल लोगों को जोश दिलाने की कोशिश की जा रही थी लेकिन कोई ख़ास जोश लोगों में उठ नहीं रहा था। ज़्यादातर फॉरेनर्स थे, ज़ाहिर उनमें क्या जोश उठता, और जो पाकिस्तानी थे वो थोड़ी बहुत हा हू कर रहे थे, बिल्कुल डेफिनेटली ऐसा हो रहा था। लेकिन भारत की साइड पे का, काफ़ी ज़्यादा क्राउड था और वहाँ पे जो परेड चल रही थी वो मैंने देखने की कोशिश की, थोड़ी बहुत मैं देख पाई। जाहिर है डिस्टेंस था लेकिन बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं था, जैसे मैंने पहले भी कहा कि इतना डिस्टेंस अगर दिलों में भी यही फासले कम हो जाएं तो बहुत ही अच्छा। जितने कि मेरे ख्याल है एक थोड़ी सी थर्टी सेकंड में जो है अगर गेट खुल जाते तो शायद थर्टी सेकंड में भारत में पहुंचा जा सकता था। गेट खुले थे लेकिन जाहिर है कि वहां पर लोग खड़े थे और जब परेड हो रही थी उस वक्त भी गेट खोले खोले गए थे, लेकिन जाहिर है वहां कोई जा नहीं सकता था और ना ही वहां से कोई आ सकता था। आ, सबसे ज्यादा मुझे एक चीज जो अच्छी लगी और वो ये कि जब परेड ख़त्म हुई तो दोनों तरफ के एक एक फ़ौजी आपस में आए और उन्होंने हाथ मिलाया। जी हाँ, उन्होंने आपस में हाथ मिलाया और वो देखकर हमारी तरफ की पब्लिक भी और भारत की तरफ की पब्लिक ने भी खूब जो है वो नारे लगाए और खूब खुशी का इजहार किया, तालियां बजाईं और बहुत अच्छा लगा। काश हमारे बीच में इसी तरह से अच्छे टर्म्स हो जाएं, लेकिन फ़िलहाल तो ऐसा लगता नहीं है, लेकिन खैर कोशिश और दुआएं जारी हैं। एक वीडियो दिखाते हैं, आप देख चुके होंगे यकीनन, मैंने ट्विटर पे भी शेयर की है, लेकिन यहाँ भी आ, मैं आपके साथ आ, वो वीडियो शेयर करूंगी। अब इस वीडियो में आवाज़ नहीं है, अब हमारे फ़ौजी आके मेरी शक्ल देख रहे हैं कि आखिर ये कर क्या रही हैं, लेकिन ये ज़रूर था कि ये मेरा माइक जो था, मेरा ख्याल है वो ख़राब हो गया था, ख़राब नहीं हो गया था, उसकी उसकी जो बैटरी थी वो ख़त्म हो गई थी और इस वजह से यहाँ पर आप नहीं सुन पा रहे कि मैं क्या बात कर रही हूँ। लेकिन ये ज़रूर है कि इस वीडियो के बाद जो है मैंने इसको चेक कर लिया और अच्छा हुआ मैंने वहीं चेक कर लिया, लेकिन खैर मैं उस गेट से यानी एक गेट लगा हुआ था जिससे कि कहना चाहिए कि जहाँ से हिंदुस्तान और Pakistan के बॉर्डर जो थे वो अलग किए गए थे, लेकिन उसके आगे एक गेट और था जहाँ से ऑडियंस जाके हमारी जो है वो सीट्स पे बैठती है, उस गेट से भी मैं आगे निकल गई थी और वो गेट बंद कर दिया गया था। इस वजह से फिर मैंने उससे थोड़ा सा आगे जाकर वीडियो दोबारा बनाने की कोशिश की, आ, लेकिन बहरहाल जो उससे पहले वीडियो जिसमें आवाज़ नहीं है उसमें आप देख सकते हैं कि पीछे आ, भारत भी दिखाई दे रहा है और आ, बहुत खूबसूरत लग रही है बिल्डिंग। और I wish के काश इसमें भी ऑडियो होती, लेकिन खैर हम आपको ऑडियो वाली वीडियो भी दिखा देते हैं।
हाँ जी, हम गए थे वाघा बॉर्डर। एक एक वीडियो और भी बनाई थी मैंने वहाँ ही पे खड़े होकर, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो हमारे माइक की बैटरी ख़त्म हो गई और अभी ये दूसरा माइक निकाला है। आ, मैं सिर्फ ये कहना चाह रही थी मुझे बहुत अच्छा लगा और स्पेशली जब गेट ओपन हुआ है तो मैं काफ़ी इमोशनल हो गई थी और थोड़ा सा रोई भी हूँ मामूली सा, और आ, फिर जल्दी से चुप हो गई कि सब लोग यहीं जूते मारना शुरू कर देंगे कि ये रो क्यों रही है। और दिल तो यही कर रहा था कि बॉर्डर क्रॉस कर जाऊं और मेरे जो सारे प्यारे प्यारे दोस्त भारत में रहते हैं उन सब से मिलकर आऊं, लेकिन ज़ाहिर है नहीं हो पाया, वीज़ा नहीं था। और शायद कभी लाइफ में आना हो, शायद ना भी आना हो, लेकिन यहाँ तक आई और बहुत अच्छा लगा और देखा कि जो डिस्टेंस है दोनों कंट्रीज़ का, जो बॉर्डर है वहाँ पे फासले इतने कम हैं तो दिलों के फासले इतने ज़्यादा क्यों हैं? दिलों में भी फासले नहीं होने चाहिए और I wish कि सब कुछ ठीक हो जाए और हम लोग आराम से मिलजुल के रह सकें और एक दूसरे के लिए अच्छा सोच सकें। Thank you आप लोगों का और जल्दी फिर मिलेंगे। जाहिर है ऑनलाइन और शोज़ में, हाँ, आप वैसे असली में कब मिल सकते हैं पता नहीं, लेकिन अभी मुझे बहुत, मैं इमोशनल हूँ, मुझसे बोला नहीं जा रहा, मुझे रोना आ रहा है, इसलिए मैं चलती हूँ यहाँ से। Thank you.
जी हाँ, और मैं बहुत इमोशनल, वैसे भी मैं बड़ी इमोशनल सी हूँ और आ, एक बार अगर मैं कह दूँ कि ये मेरे दोस्त हैं तो बस दोस्त हैं, फिर दोस्तों के लिए कुछ भी आ, जो है वो मैं कर गुजरती हूँ। तो आ, इसी तरीके से जब मैं इतने नज़दीक भारत के गई और उसके बाद मुझे अपने दोस्त सारे याद आए और मुझे लगा कि यार मैं तो उनसे मिल ही नहीं पाऊंगी, तो आ, बहुत ज़ाहिर है कि मैं थोड़ा इमोशनल हो गई, थोड़ा मुझे रोना भी आ रहा था और सब लोग याद भी बहुत आ रहे थे और बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे बस आ, दो कदम आगे जाऊंगी तो वो लोग शायद वहां पर हों, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और आ, ऐसा नहीं कि ये सिर्फ मैं हूँ, मेरे जैसे I am sure कि बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे होंगे जो हिंदुस्तान से अच्छे टर्म्स चाहते हैं, लेकिन हम मजबूर ऐसे हो जाते हैं कि जाहिर है कि जो कुछ हमारे पॉलिटिशियंस करते हैं, जो पॉलिसी मेकर्स करते हैं और उनकी गलत पॉलिसीज की वजह से ही Pakistan ये सब कुछ भुगतता है। और पाकिस्तानी जो हैं वो इस किस्म की नफ़रतें और इस किस्म के दिलों में फासले जो हैं इन्हीं लोगों के दिए हुए होते हैं हमें, ज़ाहिर है। वरना तो अगर ये सब ये लोग यानी कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं अगर ये पॉलिसीज़ अपनी नफ़रत की बेस पे ना बनाएं तो शायद बहुत कुछ जो है दोनों कंट्रीज़ के बीच में बेहतर हो सकता है और हम और अच्छी तरह से रह सकते हैं, मुलाकात हो सकती है, एक दूसरे से मिल सकते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट्स भेज सकते हैं, हंस सकते हैं, बोल सकते हैं। और आ, वहाँ पे भी जो क्राउड था यकीनन वहाँ पे भी ज़रूर कुछ खाने पीने का सिलसिला चल रहा होगा। हमारी तरफ तो मैं गई तो सिर्फ एक घंटे का ही होता है ये ये परेड का टाइम एक, एक घंटे से ज़्यादा का नहीं होता है और उसमें भी आ, बहुत बार वो कोल्ड ड्रिंक्स वाले आ रहे थे, कभी कोई समोसे वाले आ रहे थे, कभी कोई चिप्स वाले आ रहे थे, कभी पता नहीं क्या खाने का लेकर आ रहे थे। आ, जो आ, अगर किसी को लेना हो तो वो बिल्कुल खरीद सकता था और खा सकता था। लेकिन मुझे ये हो रहा था कितने शॉर्ट टाइम में जब आपका पूरा फोकस जो है वो परेड पे या दूसरी तरफ के बॉर्डर के उस तरफ नजरें जमी होती हैं, ऐसे में पता नहीं खा पी कैसे रहते लोग। लेकिन खैर मैं तो कुछ भी नहीं खाया मैंने, ना मैंने पानी पिया, ना मैंने कोल्ड ड्रिंक पी, ना मैंने कुछ खाया, क्योंकि मुझे सिर्फ जो गेट था, गेट के दूसरी तरफ देखने में मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि मैं सिर्फ और सिर्फ वही देखना चाह रही थी और मैं सिर्फ और सिर्फ सुनना चाह रही थी कि आ, कौन से सॉन्ग्स वहां पे चल रहे हैं। एक, एक तो मुझे पता लगा था चक दे India, बिल्कुल चक दे दीदी, बिल्कुल हाँ जी, तो वो सॉन्ग चल रहा था। लेकिन मुझे ये हुआ कि मैंने कहा कि यार ये हमारी साइड वाले जो है कम से कम अपने इतने बड़े बड़े स्पीकर जो लगाए हुए हैं उनको स्लो करें तो हम कम से कम आ, गाने तो भारत के सुन सके, बाकी जो मर्जी यहाँ पे आप परेड कर रहे हैं, जो कुछ भी हो रहा था होता रहे, लेकिन साथ साथ ये जो सॉन्ग्स हैं वो मैं ज़रूर भारत के सुनना चाह रही थी। बहुत से लोगों का ये भी कहना है कि ये परेड जो रोज़ रोज़ होती है, ऑलमोस्ट डेली होती है, आ, इसको बंद हो जाना चाहिए और इसकी वजह ये है कि ये एक दूसरे को मुक्के दिखाते हैं, यूं करके ऐसे करके ऐसे करके अपने आप को दिखाते हैं कि जैसे बड़ी कोई लड़ने के लिए आ रहे हैं और बड़ा ही कोई हंगामा होने वाला है। तो ये चीज़ जो है ये नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे ये नफ़रतें जो बांटी जा रही होती हैं शुरू में जो परेड के शुरू में, वो नहीं होनी चाहिए। कई लोगों का कहना ये भी है कि जो फौजी, हमारे फौजी भी और भारत के फौजी भी जो परेड करते हैं उसमें वो ज़ोर ज़ोर से आपने देखा होगा कि अपना पाँव उठा के जो है वो ज़मीन पे मारते हैं। उससे वो कहते हैं कि उनकी जो हड्डियाँ होती हैं पाँव की, वो एक ख़ास एज में जाके वो ख़राब हो जाती हैं या उनमें दर्द रहने लगता है। तो एक तरह से फिजिकली उनको प्रॉब्लम्स आती हैं और इस किस्म की चीज़ें जो है नहीं होनी चाहिए। ऐसा मेरे भारतीय दोस्त, एक आध दोस्त जो है उनका भी यही कहना है कि ये परेड नहीं होनी चाहिए क्योंकि इससे जो फौजी हैं उनकी आगे जाकर उनकी सेहत ख़राब होती है। तो यकीनन अगर एक्सपर्ट्स बता रहे हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन बहरहाल ऐसा हो रहा है और अभी तक तो चल ही रहा है। किसी तरफ से भी अभी ये नहीं कहा गया कि इसको रोका जाएगा। आ, Pakistan का फ्लैग भी लगा हुआ था, भारत का फ्लैग भी जो था वो साथ ही साथ गेट के दोनों तरफ था और बाद में वो फ्लैग्स जो है वो उतारे गए और दोनों ने अपनी अपनी जगह उन फ्लैग्स को जो है वो तय किया और उसके बाद जो है उसको कहीं दे दिया गया रखने के लिए। इसके साथ सॉन्ग्स तो मैंने आपको बताया ही कि बड़े जोर जोर से सॉन्ग्स चल रहे थे, लोग पिक्चर्स भी बना रहे थे, दोनों तरफ के लोग नजर आ रहे थे जो गेट के पास आकर और बड़े शौक शौक से पिक्चर्स बना रहे थे। मैंने भी कोशिश की कुछ पिक्चर्स बने जिसमें भारत का फ्लैग जो है वो वो नजर आए मेरे साथ, और ऐसे ही भारत के लोग भी गेट के पास आकर जो है वो पिक्चर्स बना रहे थे। और यकीनन उनमें से बहुत से लोगों का ये भी आ, दिल कर रहा होगा कि काश ये गेट खुले और हम एक दूसरे के साथ बात भी कर सकें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और वहाँ गेट बंद कर दिया गया। एक और चीज़ जो की जाती है वो जो पाँव उठा उठा के फौजी ऐसे ऐसे ऊपर तक ले जाते हैं, और ये एक अजीब तमाशा जो चलता है आ, हमारे बॉर्डर पे, वो भी चला। और उसमें कई दो बार तकरीबन जो हमारी तरफ के एक फौजी थे वो इतनी अपनी टांग ऊपर ले जाते थे कि अपने सर पे मार ली, दो बार अपने सर पे मार ली। और उसके बाद उनकी जो उन्होंने पगड़ पहना हुआ था ऐसा करके जिसमें था पूरा सेट होता है, आपने देखा शलवार कमीज और पगड़ से पहनते, तो वो हिल गई। फिर उन्होंने उसको सेट किया, फिर उसके बाद वो गए दूसरी तरफ और फिर दोबारा उन्होंने टांग उठा के जब ऊपर की तो फिर उनके अपने सर पे लग गई वो। अब पता नहीं जज्बाती थे या उनको आता नहीं था या क्या था, फिर उनकी पगड़ हिल गई, फिर उन्होंने अपनी पगड़ को सेट किया। एक साहब और थे और शायद वो कोई पुराने फौजी होंगे या कुछ थे, उनकी एक एक टांग जो थी वो नहीं थी, यकीनन किसी लड़ाई में किसी वजह से ज़ाया हुई होगी या वो देखकर अफसोस हो रहा था, लेकिन वो एक टांग के ऊपर नाचे जा रहे थे और तकरीबन ऑलमोस्ट forty to forty five minutes वो एक ही टांग के ऊपर गोल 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 ऐसे राउंड खाते रहे और uh, जो भी सॉन्ग चल रहा था उसके ऊपर एक तरह का भंगड़ा और एक तरह का वो बता रहे थे, अपना जोश और जज्बा दिखा रहे थे और वो दिखाते रहे। मगर बहरहाल अगर एक दूसरे के लिए नफरतें ना हो और गेट ऐसे खुले कि लोग आपस में बैठ के बात भी कर सकें और एक दूसरे को कम से कम हेलो बोल सके तो शायद और भी अच्छा लगता। एक वीडियो और देखते हैं, फिर बात करते हैं।
जी, ये मैं आपको लाहौर से जा, जा जब मैं इस्लामाबाद से लाहौर जा रही थी उधर का भी हवाला और उधर की भी मैं आपको वीडियो दिखा रही हूँ। और ये वीडियो जो है आ, ये इस्लामाबाद से लाहौर जाते हुए मोटरवे की है।
जी, तो ये लाहौर से सॉरी इस्लामाबाद से लाहौर जाते हुए मोटरवे से रास्ते में रेस्ट एरिया आता है और यहाँ पे रेस्टोरेंट्स भी हैं, आराम से गाड़ी पार्क भी हो जाती है, गाड़ी वॉश भी हो जाती है और खाने पीने का कोई इशू नहीं है और बड़ा खूबसूरत एरिया बना के रखा है। और जो लोग हमें Pakistan से नहीं देख रहे थे, जो कभी इधर आए नहीं है, ऑफ कोर्स भारत से आ, आप लोग आ सकते हैं यहाँ पे जब भी वीज़ा सर्विसेज अवेलेबल हों। और I am sure कि आप ये आ, जो इस्लामाबाद से लाहौर या लाहौर से इस्लामाबाद मोटरवे है उस पर ज़रूर इंजॉय करेंगे। ये मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये भी अभी मैंने आपको एरिया दिखाया था और ये अभी हम इधर ही हैं और थोड़ी देर में यहाँ से दोबारा मोटरवे की तरफ, यानी मोटरवे पे ही है लेकिन मोटरवे के रास्ते जैसे निकल के दोबारा लाहौर की तरफ सफ़र होगा।
जी, तो जगह जगह पर मोटरवे के साथ जो है रेस्ट एरियाज बने हुए हैं जहाँ पे रुका जा सकता है, फ्यूल ले सकते हैं अगर फ्यूल ख़त्म हो रहा है या कम हो गया है। आ, खाने पीने की बहुत शॉप्स हैं, आपको देसी खाना भी मिल जाएगा। आपको अगर आप फास्ट फूड पसंद करते हैं आपको मैकडोनल्ड और केएफसी और इस तरह की कई चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और देसी फूड तो ज़ाहिर अवेलेबल है ही। और इसके साथ साथ काफ़ी साफ़ सुथरा बना हुआ है, आपकी गाड़ी आराम से पार्क हो जाती है और ये हिस्सा जो है या ये मोटरवे जो है ये नवाज़ शरीफ साहब ने अपनी गवर्नमेंट जब थी उनके उस ज़माने में बनाई थी और काफ़ी इसको पसंद किया जाता है, बहुत आसानी हो जाती है। अलबत्ता इस्लामाबाद से और लाहौर जाते हुए तकरीबन अगर मेरे जैसा ड्राइवर हो तो जी छः घंटे लग जाते हैं मुझे तो, और मैं ऑलमोस्ट सिक्स आवर्स तक ही जो है वो लाहौर से इस्लामाबाद या इस्लामाबाद से लाहौर पहुंच पाती हूँ। इसलिए बहुत तेज़ गाड़ी में चलाती नहीं हूँ और बीच बीच में रुक कर जो है वो कभी कोल्ड ड्रिंक ले ली तो कभी कुछ खा लिया और फिर निकल गए। और ज़ाहिर है कि थोड़ा सा गाड़ी को भी रेस्ट देना होता है तो वो भी दिया जाता है। और काफ़ी खूबसूरत इलाका है अगर आप इस्लामाबाद से लाहौर या लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ सफ़र करते हैं, बहुत से खेत नज़र आते हैं, बहुत ही खूबसूरत एरिया है। और मुझे यकीन है कि जब भी मुझे हो सकता है हमारी लाइफ टाइम में ना हो, लेकिन हमारे बात सही, लेकिन कभी ना कभी हिंदुस्तान Pakistan के टर्म्स बेहतर होंगे और जब हमारे हिंदुस्तानी दोस्त और हमारे जो हमारे जो कहना चाहिए जो बाकी के इंडियन सिटीजन्स हैं वो जब Pakistan आएंगे तो यकीनन उनको अच्छा लगेगा और उन्हें काफ़ी खूबसूरत और साफ़ सुथरा पंजाब और साफ़ सुथरा इस्लामाबाद और लाहौर दिखेगा। क्योंकि वैसे भी जो भी गवर्नमेंट आती है वो अपनी सारा की सारी एफर्ट्स जो है वो इस्लामाबाद और लाहौर में ही लगा देती है। बाकी अगर इधर उधर के इलाकों में आप निकल गए उसकी कोई गारंटी नहीं है कि वहाँ पर आपको कैसा मिलेगा। वो यकीनन आपको हो सकता है इतना डेवलप भी ना हो, हो सकता है आपको गंद भी पड़ा हुआ दिखे, हो कई चीज़ें हो सकती है। लेकिन जो मेन सिटीज़ हैं उनको अलबत्ता हम काफ़ी चमका कर रखते हैं। जी, तो ये भी मोटरवे थी और ये भी जो है वो इस्लामाबाद से लाहौर जाते हुए मोटरवे है और बिल्कुल जैसे मैंने पहले कहा कि बहुत मेरा दिल करा कि काश टर्म्स अच्छे होते और हमारे जो हिंदुस्तानी साथी हैं वो भी यहाँ पर आते हैं और वो भी देखते हैं इन सब जगहों को और यकीनन वो बहुत एंजॉय करेंगे। जब भी आएंगे I am sure कभी ना कभी आना होगा, ऐसा नहीं हो सकता, इसलिए कि इन नफ़रतों को लेकर हम कहाँ तक चलेंगे और कहाँ तक जाया जा सकता है। जिस मकाम पे इस वक्त Pakistan पहुँच गया है वहाँ पर से सिर्फ एक ही रास्ता जाता है और वो अमन का रास्ता है और वो दोस्ती का रास्ता है और वो एक दूसरे का ख्याल करने का रास्ता है, जो कि जाहिर है सबसे पहले Pakistan को स्टेप उठाना होगा, Pakistan को ही अपनी गलतियों को सुधारना होगा और अब सुधारे बगैर कोई चारा नहीं है। इसको मजबूरी कह लीजिए, इसको ज़रूरत कह लीजिए या जो मर्जी कह लीजिए, लेकिन बहरहाल Pakistan को अब ज़रूरत है कि वो हिंदुस्तान के साथ अच्छे से रहे, हिंदुस्तान की जो शिकायतें हैं उनको दूर करे और अपने टर्म्स भारत के साथ बेहतर करे। इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता सर्वाइवल का हमारे पास नहीं है और हमें ये करना ही पड़ेगा। खैर हम एक वीडियो और देखते हैं।
के एहतराम में खामोश और बाअदब खड़े हो जाएं।
सर मैडम बेटा गुड़िया जवानों जैसे ही गेट खुलेगा धड़ाधड़ शोर और क्लैपिंग पीछे वाले जवानों ताली और शोर करना है। गेट खुला तो शोर।
जी, और हमारे कई Pakistani दोस्तों ने ये भी कहा कि उन्हें अच्छा नहीं लगता वाघा बॉर्डर जाना, क्योंकि फिर इस तरह से लगता है जैसे कोई नफ़रतें बांटी जा रही हैं या ये कि इस तरह से गेट बंद है। आ, लेकिन बहरहाल मुझे तो अच्छा लगा जाकर, मुझे इतने नज़दीक से जो है वो भारत देखने को मिला और आ, मुझे अच्छा लगा कि कुछ सेकंड्स के लिए सही लेकिन गेट खुले और लोग आपस में एक दूसरे से लोगों मतलब जो फौजी थे उन्होंने ऑफ कोर्स हाथ मिलाया और वो भी मुझे अच्छा लगा और शायद मैं दोबारा भी जाऊंगी, लेकिन आ, इस साल तो मुश्किल लगता है, नेक्स्ट ईयर ज़रूर जाऊंगी और अगर इस साल जा सकी तो मैं आप लोगों को पहले से बता दूंगी। लेकिन ये है कि मुझे बहुत अच्छा लगा और यकीनन कभी ना कभी हिंदुस्तान Pakistan के टर्म्स जो है वो बेहतर होंगे, इसलिए कि वक्त बदलता रहता है। कहते हैं ना कि अगर अच्छा वक्त नहीं रहता तो बुरा भी नहीं रहता, तो हो सकता है कि ये बुरा वक्त निकल जाए और शायद कोई अच्छा वक्त आए जिसमें हम लोग आपस में मिल भी सकें, हम लोग आपस में बातें भी कर सकें। और आ, बहुत जो लोग Pakistan में ऐसे अभी भी रहते हैं जिनको हिंदुस्तान पसंद है और जो हिंदुस्तान से नफरत नहीं करते, और मैं भी उन्हीं में से एक हूँ। मुझे हिंदुस्तान बहुत पसंद है और मैं हिंदुस्तान के लोगों से बहुत मोहब्बत करती हूँ और I am sure कि कभी ना कभी टर्म्स कुछ बेहतर होंगे, हमारे पॉलिसी मेकर्स को शायद अकल आ जाए। यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.